Hello everyone, welcome to NAMDEV ACADEMY. Friends, आज साइंस का हम एक ऐसा टॉपिक आपके लिए लेके आए हैं जो कि आपके हर एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से काफ़ी इंपॉर्टेंट है और यहाँ से हंड्रेड परसेंट आपको एक से दो क्वेश्चन जरूर देखने को मिलेंगे। गाइस, इस टॉपिक की मैं बात करूँ तो यहाँ पे मैंने जो इस टॉपिक से रिलेटेड जितने भी क्वेश्चंस बने हैं फोर्टी प्लस ऐसे क्वेश्चंस हैं जो किसी ना किसी एग्जाम में पूछे गए हैं, उन सभी क्वेश्चंस को यहाँ पे रखा है। तो यहाँ पे क्वेश्चंस के माध्यम से एक एक क्वेश्चन को डायग्राम की हेल्प से अच्छे से डिटेल में इसको एक्सप्लेन किया जाएगा, ताकि क्वेश्चंस के साथ साथ आपका जो ये टॉपिक है Human Eye वाला, जो मानव नेत्र है, ये टॉपिक भी क्लियर हो जाए और जब भी आपसे इस टॉपिक से क्वेश्चन पूछा जाए आप डेफिनेटली हंड्रेड परसेंट सही आंसर कर सको। तो गाइस स्टार्ट करते हैं आज का टॉपिक और देखते हैं पहला क्वेश्चन। यहाँ पे देखिए आपसे पहला क्वेश्चन पूछा गया है कि मानव नेत्र के द्वारा वस्तु का जो प्रतिबिंब बनता है वो किस पर बनता है। ऑप्शन है कॉर्निया, आइरिस, पुतली या फिर रेटिना। तो गाइस आंसर तो सभी को पता होगा कि जो मानव नेत्र है इसके द्वारा जो वस्तु का प्रतिबिंब बनता है वो रेटिना पे बनता है। बिल्कुल सही है, आंसर तो सही है रेटिना। लेकिन इसके बारे में क्या समझते हो गाइस आप? यहाँ देखिए, आप देखिए ये है Human Eye. Human Eye का जो अंदरूनी संरक्षण होता है वो इस प्रकार का होता है। इसमें आप देखिए रेटिना कहाँ पे, ये जो पोर्शन फ्रेंड्स आपको दिखाई दे रहा है यहाँ पे, जो ये क्या है, रेटिना है। अब रेटिना जो होता है इस पर किसी भी वस्तु का जो प्रतिबिंब बनेगा वो किस प्रकार का बनता है, उल्टा और वास्तविक बनता है। बहुत बार एग्जाम में क्वेश्चन पूछा गया है कि रेटिना पर वस्तु का जो प्रतिबिंब है वो किस प्रकार का बनता है, तो उस केस में हमारा आंसर होगा उल्टा और वास्तविक बनता है। अब ये तो आपने देख लिया कि यार जो रेटिना होता है इस पे जो किसी भी वस्तु का जो प्रतिबिंब है वो उल्टा बनता है, लेकिन हमें सीधा कैसे दिखाई देता है? तो गाइस हमें सीधा इसलिए दिखाई देता है, रेटिना पे तो बना उल्टा, लेकिन यहाँ पे आप ये देख रहे हो ऑप्टिक नर्व, यानी जो ये आंख की नस जो होती है ये क्या काम करती है कि जो रेटिना पे उल्टा चित्र, जो उल्टा जो प्रतिबिंब बना है उसको सीधा करेगी और उसके बाद हमारे ब्रेन में, हमारे मस्तिष्क में उसको सीधा करके पहुंचाती है। इसलिए हमें जो प्रतिबिंब होता है वो सीधा दिखाई देता है। उम्मीद करती हूँ गाइस सारी चीजें क्लियर हो चुकी होंगी। यहाँ देखिए आयरिस के मध्य वाला जो छोटा छिद्र होता है उसको क्या कहते हैं? ऑप्शन है पुतली, दृढ़ पटल, रेटिना या फिर रक्त पटल। तो देखो आयरिस के मध्य में जो छोटा छिद्र होता है फ्रेंड्स उसको कहते हैं पुतली। यहाँ पे देखिए ये जो आंख का जो बाहर का जो देखो अंदरूनी संरचना हमने बताया पिछले ही डायग्राम में, और बाहर से जो आंख दिखती है कुछ इस प्रकार दिखती है फ्रेंड्स। तो यहाँ पे आप देखिए ये जो व्हाइट वाला पोर्शन है ना, व्हाइट वाला मैंने बताया था, देखो व्हाइट वाला पोर्शन कौन सा होता है, स्केलरा होता है व्हाइट वाला। और उसके बाद ये जो पोर्शन आपको दिखाई दे रहा है ना, ये पोर्शन कौन सा होता है फ्रेंड्स, आयरिस होता है, आयरिस होता है ये। और इसके बीच में, आयरिस के बीचों बीच एक ये छोटा सा छेद आपको दिखाई दे रहा है, ये होता है पुतली।
तो आयरिस के मध्य में जो छोटा चित्र आपको दिखाई देता है फ्रेंड्स वो होता है आ, क्या होता है, पुतली। तो यहाँ पे अब देखो आपके लिए काफी इंपॉर्टेंट है आयरिस और पुतली के बारे में जानना। फ्रेंड्स ध्यान दीजिए, आयरिस और पुतली के बारे में अक्सर लोग कंफ्यूज हो जाते हैं। तो एक चीज आपको नोट करनी है कि आयरिस का काम क्या होता है कि आयरिस जो है ये पुतली जो होती है ना, पुतली, इसके आकार को कंट्रोल करता है। पुतली के कई बार क्वेश्चन पूछ लिया जाता है, पुतली के आकार को नियंत्रण करने का काम कौन करता है, तो आप कहोगे आयरिस करता है, ताकि रेटिना तक जो प्रकाश है वो आवश्यक और सही मात्रा में पहुंच सके। तो देखो आयरिस का काम क्या हुआ, पुतली का जो आकार होता है, किसको आकार को नियंत्रण करता है। लेकिन पुतली का क्या काम होता है, तो पुतली का काम होता है कि जो पुतली, जिसको इंग्लिश में हम प्यूपिल कहते हैं, इसका काम होता है कि आंख में जो प्र, प्रकाश आया है ना, जितना भी जो प्रकाश आंख के अंदर प्रवेश किया है उसकी किरणों को नियंत्रित करने का काम होता है। गाइस आयरिस का काम हुआ प्यूपिल के आकार को नियंत्रण करने का, और प्यूपिल जो है पुतली, उसका काम होता है कि जो आंखों के अंदर जो प्रकाश आ रहा है उस प्रकाश की जो किरणें हैं उनको कंट्रोल करने का, यानी उनको नियंत्रित करने का काम होता है, ताकि प्रकाश की सही मात्रा रेटिना तक पहुंच सके। नेक्स्ट देखिए क्वेश्चन है कि मानव नेत्र का जो सबसे बाहर वाली जो परत होती है वो कौन सी होती है। तो देखो यहाँ पे सबसे पहले तो देखिए मानव का मानव नेत्र जो होता है इसके सबसे बाहर वाली परत को कहते हैं स्केलरा। तो गाइस आंसर हो जाएगा यहाँ पे ऑप्शन सी स्केलरा, जिसको दृढ़ पटल के नाम से भी जानते हैं। अब यहाँ देखिए ये जो आपको डायग्राम दिख रहा है फ्रेंड्स, ये आंख का अंदरूनी चित्र है। अभी पिछले ही क्वेश्चन में हमने देखा जो नॉर्मल आंख दिखती है वो देख लिया, और मतलब आंख का जो बाहर का चित्र दिखता है वो, और यहाँ पे देखो ये अंदरूनी डायग्राम है आंख का। तो यहाँ पे जो आपको ये व्हाइट वाला पोर्शन दिख रहा है ना, ये होता है स्केलरा, और स्केलरा ये तो हमने देख लिया। और जो कॉर्निया होता है ना फ्रेंड्स, कॉर्निया वो भी स्केलरा के अंदर होता है, ये भी आपको पता होना चाहिए। कॉर्निया जो होता है वो स्केलरा के जस्ट पीछे होता है, और जो कॉर्निया होता है ये एक प्रकार की पतली झिल्ली होती है। लेकिन मेन इंपॉर्टेंट चीज की कहाँ होता है, तो जो ये स्केलरा होता है इसके जस्ट पीछे होता है। और उसके बाद ये वाला जो पार्ट होता है ये होता है आयरिस, जिसे हिंदी में पारी परितारिका भी बोलते हैं। और उसके बाद ये बीचों बीच जो छोटा सा छिद्र आपको दिखाई देता है ये होता है पुतली, पीपुल इसको बोलते हैं। और कॉर्निया आप देख सकते हो स्केलरा के अंदर ही होता है, ये जो पार्ट दिखाई देता है ये होता है कॉर्निया। तो यहाँ पे सारी चीजें आपकी क्लियर हो चुकी होंगी, हमारा आंसर हो जाएगा स्केलरा। नेक्स्ट देखिए, आंखों में रंग किसके द्वारा निर्धारित किया जाता है? बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन होता है, है ये। अब देखो कई बार आपने देखा होगा कि कुछ लोगों की आंखें ब्राउन कलर की होती है, कुछ की ब्लैक कलर की होती है, कुछ की ब्लू कलर की होती है। तो ये जो रंग होता है आंखों का, ये किसके द्वारा निर्धारित किया जाता है?
ऑप्शन है आयरिस, पुतली, कॉर्निया या फिर नेत्र लेंस। तो ये जो रंग है ये निर्धारित किया जाता है आयरिस के द्वारा। एक्चुअल में होता क्या है, यहाँ पे देखिए ये पार्ट जो है ये आयरिस होता है। जिस इंसान का आयरिस ब्लू कलर का होगा उसकी आंख होगी ब्लू कलर की, जिसका ब्राउन कलर का होगा उसका जो ये पार्ट है वो कैसा दिखाई देगा, ब्राउन कलर का, और जिसका ब्लैक कलर का आयरिस होगा उसका दिखाई देगा ब्लैक कलर का। ये चीज है मेन चीज। नेक्स्ट देखिए, नेक्स्ट क्वेश्चन है कि जब नेत्रदान करते हैं उस समय नेत्र का कौन सा भाग दान दिया जाता है। ये बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। ऑप्शन है आयरिस, पुतली, कॉर्निया या फिर रेटिना। तो देखो होता क्या है कि जो कॉर्निया होता है ना, कॉर्निया, उसको दान में दिया जाता है। क्यों दिया जाता है फ्रेंड्स, इसके पीछे कारण देखिए। होता क्या है कि आंख की जो अंदरूनी संरचना होती है ना वो तो सबकी एक समान होती है। तो ये तो हमने देख लिया, आंख का जो सबकी मतलब कि अंदरूनी संरचना होती है वो तो एक समान होती है, लेकिन जो कॉर्निया होता है ना, कॉर्निया वही क्या करता है कि जो भी सारा प्रकाश जो आ रहा है उसको कॉर्निया ही लेता है। प्रकाश को लेने का काम कौन करता है फ्रेंड्स, कॉर्निया करता है, और उसे जो प्रकाश जो आया है उसको अंदर पहुंचाने का काम भी कॉर्निया ही करता है। तो इसलिए जब भी नेत्रदान किया जाता है पूरी आंख आपकी नहीं निकाली जाती, ओनली जो कॉर्निया होता है उसको लिया जाता है। आप देख सकते हो फ्रेंड्स, ये डायग्राम आपको दिखाई दे रहा है, ये जो पार्ट आपको दिखाई दे रहा है ये है कॉर्निया, जिसको नेत्रदान के समय कॉर्निया ही निकाला जाता है। नेक्स्ट देखिए क्वेश्चन है कि आंखों की पुतली जो होती है वो किसकी सहायता से प्रकाश व अंधेरे के अनुसार सिकुड़ती और फैलती है। तो मैंने बताया था आंख की जो पुतली होती है उसके आकार को नियंत्रित करने का काम कौन करता है, तो पुतली के आकार जो होता है, पुतली का आकार उसको नियंत्रित करने का काम करता है आयरिस। आंसर हो जाएगा आयरिस। आयरिस के बारे में एक एक चीज आपको बताई थी फ्रेंड्स, फिर से देख लीजिए। कॉर्निया जो होता है उसके आंतरिक हिस्से को आयरिस कहते हैं। यहाँ पे आपको दिख रहा है फ्रेंड्स, ये है कॉर्निया, और इसका जो ये आंतरिक हिस्सा होता है ना, ये वाला, इसको क्या कहते हैं, आयरिस, जिसको हिंदी में बोलते हैं परितारिका। तो ये भी हमने देख लिया। और जो आयरिस है ये क्या करता है, प्रकाश को नियंत्रित करता है, लेकिन मेन चीज ये प्रकाश को नियंत्रित नहीं करता। एक्चुअल में हम देखें तो जो आयरिस है ये पुतली, पुतली आपको दिखाई दे रही है ये, तो पुतली के आकार को नियंत्रित करने का काम करता है आयरिस, ताकि जो रेटिना है उस तक प्रकाश की आवश्यक और सही मात्रा जा सके। और फ्रेंड्स प्रकाश का जो प्रकाश की मात्रा होती है उसको नियंत्रित करने का काम होता है पुतली का। नेक्स्ट है मानव नेत्र लेंस किन पेशियों पर टिका होता है, बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। ऑप्शन है काछाप या फिर सिलेरी पेशी या फिर दृष्टि पेशी या फिर सस्पेंसरी पेशी। तो देखो होता क्या है कि जो मानव नेत्र लेंस होता है फ्रेंड्स ये टिका होता है सिलियरी पेशी पे। मैंने आपको दिखाई थी एक नॉर्मल आई दिखाई थी, जो हमारी आंख है, देखो आप खुद है ना एक मिरर लेके अपनी आंख आंख को देखिए और आंख में जो ये ब्लैक पोर्शन दिख रहा है इसके साइड में आपको जो दोनों साइड में जो व्हाइट वाला पोर्शन दिखाई देता है ना, वो ही होता है सिलेरी पेशी। तो जो यहाँ पे यहाँ पे आप देख सकते हो इस जगह होती है, ये होती है सिलेरी पेशी। और इन्हीं पे जो ये मानव नेत्र लेंस ये आपको दिखाई दे रहा है लेंस, ये किस पर टिका होता है, तो सिलेरी पेशी पर टिका होता है। नेक्स्ट देखिए, नेक्स्ट क्वेश्चन है कि मानव नेत्र में कौन सा लेंस होता है। तो जो मानव नेत्र लेंस जो होता है, मानव नेत्र में जो लेंस होता है वो होता है कॉन्वेक्स लेंस होता है, कॉन्वेक्स लेंस। यहाँ पे आप देखिए फ्रेंड्स, ये जो लेंस आपको दिखाई दे रहा है मानव नेत्र में जो लेंस होता है ये होता है कॉन्वेक्स लेंस, यानी उत्तल लेंस होता है। और यहाँ पे देखिए एक एक चीज आपको देखनी है गाइस। यहाँ पे देखो, यहाँ पे भी एक जलीय द्रव भरा होता है, यहाँ पे भी एक द्रव भरा होता है, यहाँ पे कछाव द्रव होता है और यहाँ पे जलीय द्रव होता है। और ये जो दोनों द्रव दोनों साइड भरे होते हैं, इसी के कारण जो ये मान ये जो लेंस होता है ना फ्रेंड्स, ये लेंस फिक्स होता है। अगर ये जो जलीय द्रव है ये हमारी आंख में नहीं होगा तो जो लेंस है ना वो फिक्स नहीं रहेगा, और जब लेंस फिक्स नहीं रहेगा तो हमारी आंख है, मतलब लेंस इधर उधर चला गया तो आंख एकदम पिचक जाती है। तो ये चीज भी आपको क्लियर होनी चाहिए। अब देखो, ये तो आंख का भारी डायग्राम है और ये आंख का जो अंदरूनी डायग्राम है वो है। तो यहाँ पे देखो कंफ्यूज तो आपको बिल्कुल नहीं होना है। स्केलरा कौन सा है मैंने बताया था, ये जो व्हाइट वाला पोर्शन दिखाई दे रहा है यहाँ पे देख सकते हो आप, इस जगह होता है स्केलरा, यह है स्केलरा। आयरिस की बात करें तो भारी आंख है, उसमें आप यहाँ पे देखिए ये जो पार्ट है फ्रेंड्स ये होता है आयरिस होता है। और इसके बाद प्यूपिल की बात करें तो ये जो आपको दिखाई दे रहा है यहाँ पे देखो आयरिस से जस्ट पीछे यहाँ पे जो दिखाई दे रहा है ये होता है प्यूपिल। तो ये चीजें आपको क्लियर होनी चाहिए। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि कॉर्निया और लेंस के बीच वाला जो भाग होता है वो कौन सा होता है। क्या पूछा है, कॉर्निया और लेंस के बीच वाला। तो देखो कॉर्निया और लेंस के बीच वाला जो भाग होता है वो होता है जलीय द्रव। मैंने आपको बताया था कि मानव नेत्र में कुछ द्रव होता है। तो देखो यहाँ पे देखिए ये तो है लेंस है फ्रेंड्स, ये क्या है, लेंस है। लेंस के इस साइड भी कुछ द्रव होता है और इस साइड भी कुछ द्रव होता है। तो लेंस और जो रेटिना है, रेटिना जिसको दृष्टि पटल कहते हैं, इसके बीच में जो द्रव होगा उसको कच्छाप द्रव बोलते हैं। लेकिन जो लेंस और लेंस और कॉर्निया के बीच में, कॉर्निया कहाँ पे है फ्रेंड्स आप देख सकते हो, ये जो आपको दिखाई दे रहा है कॉर्निया, इसको स्वच्छ मंडल भी बोलते हैं हिंदी में। तो इसके बीच में जो द्रव होता है, ये जो द्रव आपको दिखाई दे रहा है इसको बोलते हैं नेत्रोद या फिर जलीय द्रव। आंख के रेटिना पर बना जो प्रतिबिंब होता है ये किसके द्वारा मस्तिष्क में भेज दिया जाता है। मैंने बताया था जो रेटिना होता है इस पे जो प्रतिबिंब बनता है उल्टा और वास्तविक बनता है, उल्टा बनता है, उसके बाद जो ऑप्टिक नर्व जो होती हैं, आ, उनका काम क्या होता है, यानी कि जो दृष्टि तंत्रिका जो होती है वो क्या करती है कि उस उल्टे प्रतिबिंब को सीधा करती है और सीधा करके हमारे मस्तिष्क के अंदर भेजती है। तो राइट आंसर हो जाएगा दृष्टि तंत्रिका, ऑप्शन सी करेक्ट आंसर है। फ्रेंड्स यहाँ पे आप देख सकते हो, यहाँ पे होती है दृष्टि तंत्रिका और जो ये रेटिना है, रेटिना पे जो प्रतिबिंब बनता है, जो रेटिना को हिंदी में दृष्टि पटल बोलते हैं, इस पे प्रतिबिंब जो बनेगा वो बनेगा उल्टा बनेगा और उसको सीधा करने का काम करेगी ये ऑप्टिक नर्व और उसके बाद मस्तिष्क में भेज देती है। नेक्स्ट है कि अगर प्रतिबिंब रेटिना से हटकर नीचे बनता है तो क्या कहलाता है। फ्रेंड्स रेटिना से हटकर अगर प्रतिबिंब नीचे बन जाएगा तो वो अंध बिंदु कहलाता है। यहाँ देखिए हमारा आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए अंध बिंदु। देखो यहाँ पे है ये जो रेटिना आपको दिखाई दे रहा है, ये रेटिना इससे हटकर और जो प्रतिबिंब है वो कुछ इस प्रकार यहाँ पे जैसे नीचे बना तो क्या कहलाएगा, अंध बिंदु कहलाएगा। लेकिन अगर जो जो प्रतिबिंब है वो रेटिना पर बना एकदम सीधे यहाँ पे तो वो क्या कहलाता है, पित्त बिंदु। यानी कि वो जो जो प्रतिबिंब बना है वो एकदम से करेक्ट, एकदम सही प्रतिबिंब है, लेकिन जो नीचे हटकर बनेगा वो कहलाता है अंध बिंदु। मानव नेत्र में आंसू किस ग्रंथि के कारण आते हैं? काफी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। ऑप्शन से पीयूष ग्रंथि, लैक्रिमल ग्रंथि, थायराइड ग्रंथि या फिर पीनियल ग्रंथि। अब मानव नेत्र जो होता है इसमें एक ग्रंथि होती है और इस ग्रंथि का नाम है लैक्रिमल ग्रंथि यानी अश्रु ग्रंथि। और जो ये अश्रु ग्रंथि है, लैक्रिमल ग्रंथि, इसी के कारण मानव नेत्र में आंसू आते हैं। तो आंसर होगा ऑप्शन बी। अब जो मानव नेत्र में जो आंसू आते हैं तो आंसू के अंदर कौन सा अम्ल होता है ये भी आपको पता होना चाहिए फ्रेंड्स। तो मानव में जो अम्ल होता है, एसिड होता है, उसका नाम आप नोट डाउन कर सकते हो, सियालिक एसिड होता है। कौन सा होता है? सियालिक एसिड, यानी कि सियालिक अम्ल पाया जाता है आंसुओं में। नेक्स्ट है कि जो शंकु कोशिका और जो छड़ कोशिका है, कोशिका जो है वो मानव नेत्र में कहाँ पे पाई जाती हैं? तो देखो जो रेटिना होता है ना फ्रेंड्स, रेटिना ये सहज कोशिकाओं का बना होता है और छड़ और जो शंकु यानी कि रोड और जो कोन होती है इसके रूप में इसको जाना जाता है। किसको? रेटिना को। देखो जो छड़ यानी कि जो रोड और कोन है ये किसके प्रकार है फ्रेंड्स? रेटिना के। तो आंसर हो जाएगा रेटिना। अब यहाँ पे देखिए फ्रेंड्स, आपको ये जो दिखाई दे रही है ये लंबी लंबी, तो ये क्या है? छड़ है। क्या है? छड़, रोड है। अब ये जो रोड होती है ये क्या काम करती है फ्रेंड्स? ये काम करती है कि अंधेरे में देखने में मदद करती है। देखो कई बार अपन ने देखा होगा अंधेरे में भी हमें कुछ कुछ दिखाई देता है, तो वो जो ये रोड होती है इन्हीं के कारण दिखाई देता है। अब इसके बाद यहाँ पे देखते हैं शंकु के बारे में यानी कोन के बारे में।
रोड के बारे में आपने देख लिया। अब ये जो छोटे छोटे से आपको छेद दिखाई दे रहे हैं ना, ये क्या होते हैं, शंकु होते हैं, कोन। और इनका काम क्या होता है, इनका काम होता है कि विभिन्न रंगों के बीच में अंतर करना और विषयों का ठीक विवरण देखने में ये मदद करते हैं शंकु कोन। देखो अगर हमारी बॉडी में जो ये शंकु है, कोन है, इनकी कमी होती है तो गाइस उस इंसान को एक रोग हो जाता है कलर विजन का, यानी कि वो रंगों में अंतर नहीं पहचान पाता। स्पेशली जो लाल और हरा रंग होता है ना, उसमें बिल्कुल भी फर्क महसूस नहीं कर पाता है। नेक्स्ट देखिए, नेक्स्ट है कि मानव नेत्र का जो व्यास होता है वो कितना होता है। व्यास यानी कि ये जो मानव नेत्र है इसका व्यास आपको बताना है कितना होता है। फिक्स है गाइस, मानव नेत्र का व्यास अगर आपसे पूछे तो आपको आंसर करना है 2.5 सेंटीमीटर। नेक्स्ट है कि मानव नेत्र का वजन, तो जो मानव नेत्र है इसका जो ये मानव नेत्र आपको दिखाई दे रहा है गाइस, इसका वजन पूछा है 8 ग्राम, आपको याद रखना है। नेक्स्ट है कि ये वर्णांधा वर्णांधता यानी कि इसको देखो इंग्लिश में कहते हैं कलर विजन। जो ये कलर विजन वाला जो रोग होता है इससे ग्रस्त जो व्यक्ति होगा वो किन रंगों में अंतर नहीं समझ पाएगा। तो मैंने बताया था जिसको भी कलर विजन, जिसको हिंदी में बोलते हैं वर्णांधता रोग, इस रोग से ग्रस्त व्यक्ति लाल और हरे रंग में अंतर नहीं समझ पाता है। तो आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए। नेक्स्ट है आंखों में आने वाला जो बैक्टीरिया। अब देखो कई बार क्या होता है हमारी आंखों में बैक्टीरिया आ जाता है, तो ये बैक्टीरिया किसके द्वारा नष्ट किया जाता है? तो फ्रेंड्स बैक्टीरिया को नष्ट किया जाता है लीसोजाइम अम्ल होता है, लीसोजाइम एसिड, इसके द्वारा आंख में आने वाला जो बैक्टीरिया है इसको खत्म किया जा सकता है। नेक्स्ट है कि मानव नेत्र के भाग बताने कौन से हैं। यहाँ पे देखो चार ऑप्शन है, इसमें से बताना है मानव नेत्र का भाग कौन सा है। इसके लिए ऑप्शन है दृढ़ पटल, आइरिस, पुतली या फिर ये सभी। तो फ्रेंड्स यहाँ पे दृढ़ पटल आंख का पार्ट है, आइरिस भी आंख का पार्ट है, पुतली भी आंख का पार्ट है। तो हमारा आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी जो है ये यहाँ पे करेक्ट आंसर हो जाएगा। यहाँ पे आप देख सकते हो, देखो क्या क्या, देखो ये श्वेत पटल हो गया, ये सिलेरी जो कोशिकाएं होती है वो हो गई, ये कॉर्निया हो गया, ये आइरिस हो गया, नेत्र कछाप द्रव हो गया, रेटिना हो गया जिसको दृष्टि पटल बोलते हैं। तो ये सभी क्या है आंख के पार्ट है, ये चीजें आपको क्लियर होनी चाहिए। नेक्स्ट देखिए दृढ़ पटल के सामने उभरा हुआ जो पारदर्शक भाग होता है उसको क्या कहते हैं फ्रेंड्स? तो ऑप्शन है रेटिना, कॉर्निया, आइरिस या फिर पुतली। तो देखो यहाँ पे देखिए आप, ये जो डायग्राम आपके सामने दिखाई दे रहा है दृढ़ पटल यानी कि स्केलरा, और इसके सामने जो ये उभरा हुआ पार्ट होता है फ्रेंड्स इसको कहते हैं कॉर्निया। तो मैंने बताया था जो कॉर्निया होता है वो स्केलरा में ही होता है, बताई थी ना ये चीज, स्केलरा में ही होता है। कॉर्निया एक्चुअल में क्या होता है, स्केलरा जो होता है इसके जस्ट पीछे होता है, और कॉर्निया एकदम पतली झिल्ली होती है, एकदम पतली झिल्ली।
नेक्स्ट देखिए, तेज प्रकाश में कौन जो पुतली है इसका आकार कैसा हो जाता है। अच्छा एक चीज बताओ, जो पुतली है इसका आकार है इसको कौन नियंत्रित करता है? तो पुतली के पुतली जो होती है आंख में देखो बीचों बीच में छोटा सा छेद होता है, उसी को कहते हैं पुतली। और पुतली के आकार को नियंत्रित करने का काम करता है आइरिस। तो गाइस हमसे पूछा है कि जो पुतली का जो आकार है ये कैसा हो जाता है जब प्रकाश बहुत ज्यादा होगा, तो तेज प्रकाश में पुतली का आकार सिकुड़ जाता है। तो हमारा आंसर होगा ऑप्शन बी छोटा है। देखो आपने देखा होगा नॉर्मली कि जब भी अचानक से आप बहुत तेज प्रकाश में जाते हो, जैसे कि अभी अचानक आप बहुत तेज धूप में चले जाओ तो आपकी आंख एकदम सिकुड़ जाएगी, तो पुतली का आकार क्या होगा, सिकुड़ जाएगा। और पुतली का आकार सिकुड़ेगा, क्यों सिकुड़ेगा? क्योंकि जो प्रकाश है उसकी मात्रा बहुत ज़्यादा तेज है जो हमारे आंखों के लिए हानिकारक होती है। और जो पुतली है वो एक्टिव होगी। पुतली क्या करेगी, पुतली का काम होगा कि जो हमारी आंखों में जो प्रकाश प्रवेश कर रहा है उसकी किरणों को नियंत्रित करे और उसके बाद में प्रकाश की सही मात्रा रेटिना तक पहुंचाए। नेक्स्ट है कि एक मिनट में जो मनुष्य है वो औसतन कितनी बार पलक झपका लेता है। तो एक मनुष्य की बात करें तो एक मिनट में बारह से सोलह बार पलक झपका लेता है, तो आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी। नेक्स्ट है कि मानव नेत्र में जो रिफ्लेक्टिव इंडेक्स होता है वो कितना होता है। फ्रेंड्स आपको ध्यान रखना है, ये फिक्स है कि मानव नेत्र जो होता है इसमें रिफ्लेक्टिव इंडेक्स जो होता है one point four seven, one point four seven होता है। नेक्स्ट है कि मानव नेत्र में लगभग कितनी मेगापिक्सल होता है। देखो मानव नेत्र की बात करें तो फ्रेंड्स जो कैमरा होता है, कैमरे का क्या काम होता है फिल्म यानी कि फोटोज वगैरह खींचने का। तो एक तरह से देखो हम मानव नेत्र है वो आ, मतलब कि जो कैमरा जो होता है वो भी एक तरह से मानव नेत्र समान ही होता है, क्योंकि हमारे नेत्रों में भी क्या बनता है, प्रतिबिंब बनता है। तो हमें बताना है कि मानव नेत्र लगभग कितने मेगापिक्सल का होता है, तो ये होता है five seven six mega megapixel का। आंसर होगा ऑप्शन सी। नेक्स्ट है कि दोनों आंखों में हम कितने डिग्री तक देख सकते हैं, तो दोनों आंखों में हम 150 डिग्री तक देख सकते हैं। तो फ्रेंड्स आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए। नेक्स्ट देखिए क्वेश्चन है यहाँ पे कि मानव नेत्र में कितनी मांसपेशियां होती है। फ्रेंड्स ध्यान रखना है कि मानव नेत्र में टोटल कितनी मांसपेशियां होती है, छह मांसपेशियां होती है। तो हमारा आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए सिक्स। नेक्स्ट है कि जो मानव नेत्र जो होता है वो आंख पर कितनी देर पर विजन रहता है, यानी कि मानव नेत्र पर यानी आंख जो होती है उस पर जो विजन रहता है वो कितनी देर तक रहता है, तो ये रहता है वन अपॉन सिक्सटीन सेकेंड तक रहता है। वन बाई सिक्सटीन सेकेंड हमारा राइट आंसर है।
नेक्स्ट देखिए, दूरदृष्टि दोष के कारण प्रतिबिंब जो बनता है वो किस पर बनता है? ध्यान दीजिए गाइस, जिस किसी इंसान को दूरदृष्टि का दोष होगा, मतलब कि कहने का मतलब दूरदृष्टि दोष के कारण जो प्रतिबिंब बनेगा वो हमेशा रेटिना के पीछे बनता है, तो हमारा आंसर हो जाएगा यहाँ पे रेटिना के पीछे बनता है। नेक्स्ट देखिए क्वेश्चन है कि स्वस्थ आंख के लिए जो दूर बिंदु होता है वो कितना होता है? क्या बोला है, दूर बिंदु की बात हो रही है। स्वस्थ आंख के लिए दूर बिंदु जो होता है वो होता है अनंत पर, लेकिन अगर मिनिमम बिंदु, कम से कम बिंदु पूछा होता तो गाइस कम से कम बिंदु होता है 25 सेंटीमीटर का। देखो इसका प्रैक्टिकल आप करके देख सकते हो। आप अपने हाथों को आंख के सामने लेके आइए और अपने जो हाथ है ना वो आंख के सामने मतलब कि 25 सेंटीमीटर की कम दूरी पे है तो हाथ हमें धुंधले दिखाई देंगे, और और ज्यादा नजदीक लेके आओगे तो बिल्कुल दिखाई देना बंद हो जाएगा, मतलब हाथ दिखेंगे नहीं। लेकिन मतलब कि किसी भी चीज को देखने के लिए हमारी आंखों से कितनी आ, कम से कम जो दूरी होनी चाहिए वो 25 सेंटीमीटर की होनी चाहिए। नेक्स्ट है कि मनुष्य की आंख में रेटिना का काम क्या होता है? तो देखो रेटिना आप देख सकते हो फ्रेंड्स, जो ये दृष्टि पटल है, ये जो आपको दिखाई दे रहा है फ्रेंड्स, ये पार्ट है रेटिना, और इसका काम होता है कि वस्तु का प्रतिबिंब बनाने का काम होता है। लेकिन रेटिना पे जो प्रतिबिंब बनता है वो किस प्रकार का होता है? उल्टा और वास्तविक होता है, उल्टा बनता है। उसके बाद जो ये ऑप्टिक नर्व होता है ये उस उल्टे प्रतिबिंब को सीधा करेगा और उसके बाद हमारे मस्तिष्क में पहुंचाता है। नेक्स्ट है कि दूरदृष्टि के दूरदृष्टि दोष के लिए किस प्रकार के लेंस का यूज किया जाता है? जिस भी इंसान को दूरदृष्टि दोष होता है उसके लिए यूज करते हैं उत्तल लेंस। गाइस आप देखो कैसे याद रख सकते हो, ये तो है उत्तल, अब यहाँ पे मैं लिख देती हूँ फ्रेंड्स अवतल, है ना, यहाँ पे मैंने लिखा अवतल और यहाँ पे मैं लिख देती हूँ निकट। क्या लिख देती हूँ? निकट मैंने यहाँ पे लिख दिया। अब ध्यान दीजिए निकट और ये दूर, दूर में तो दो ही क्या है अक्षर है, निकट में है तीन। तो देखो अब उत्तल जो दिखाई दे रहा है इसमें तीन है और इसमें ज्यादा है चार, तो ज्यादा वाला ज्यादा के साथ, यानी जिसको निकट दृष्टि दोष होगा उसको मैं यूज करेंगे अवतल लेंस, और जिसको दूर दृष्टि दोष होगा उसमें यूज करेंगे उत्तल लेंस। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निकट दृष्टि दोष के निवारण के लिए किस प्रकार का लेंस यूज करते हैं? अभी अभी मैंने बताया अवतल लेंस। नेक्स्ट देखिए, नेक्स्ट यहाँ पे क्वेश्चन देखिए फ्रेंड्स, मानव नेत्र में रेटिना पर जो प्रतिबिंब बनता है वो कैसा बनता है? मैंने बताया था उल्टा और वास्तविक, तो राइट आंसर होगा ऑप्शन बी, उल्टा और वास्तविक बनता है। नेक्स्ट देखिए, दूरदृष्टि दोष वाले आंख साफ साफ देख सकती हैं। जो दूरदृष्टि दोष वाली जो आंखें हैं वो किन वस्तुओं को साफ साफ देख सकती हैं? तो जिनको भी दूरदृष्टि का दोष है वो दूर रखी वस्तुओं को तो साफ साफ देख सकते हैं, लेकिन पास में रखी वस्तुओं को साफ साफ नहीं देख सकते। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि आंख के लेंस की जो फोकल लेंथ होती है ये इनमें से किसके मतलब कि इनमें से किसके एक्शन से बदलती है। फोकल लेंथ की बात करें, फोकल लेंथ जो होती है ये बदलती है सीलियरी मसल्स के अकॉर्डिंग बदलती है। यहाँ पे ध्यान दीजिए फ्रेंड्स, सिलियरी मसल्स जो होती हैं जिसको हिंदी में बोलते हैं पछमाबी पेशियां, इनके द्वारा लेंस जो होता है इसकी वक्रता जो होती है इसकी कुछ सीमाओं को रूपांतरित किया जाता है। और देखो जब ऐसा होगा, जब क्या होगा, जो ये सिलियरी मसल्स होती है ना ये रिलैक्स करेगी, रिलैक्स होगी यानी शिथिल होंगी, तो उस केस में क्या होता है, जो अभिनेत्री लेंस होता है, हमारी आंख में जो लेंस होता है ना, ये क्या हो जाएगा, पतला हो जाएगा। और जब ये लेंस पतला हो जाएगा तो इसकी फोकस दूरी बढ़ जाएगी, और जब इसकी फोकस दूरी बढ़ेगी तो हम दूर की वस्तुओं को बहुत अच्छे से साफ साफ देख सकते हैं। और अगर इसका उल्टा हो जाएगा कि जब ये जो सिलरी मसल्स जो होती हैं, सिलरी मसल्स ये सिकुड़ जाएंगी, यानी कॉन्ट्रैक्ट मतलब इनका कॉन्ट्रैक्शन हो जाएगा, सिकुड़ जाएंगी, तो उस केस में जो ये लेंस है ये मोटा हो जाएगा। और जब ये लेंस मोटा हो जाएगा तो इसकी वक्रता है वो भी बढ़ जाती है, और जैसे ही इसकी वक्रता बढ़ेगी तो गाइस इसकी फोकस दूरी घट जाती है। क्या होता है, फोकस दूरी घट जाती है, और इससे हम जो नज़दीक की वस्तुएं हैं ना इनको तो साफ साफ देख सकते हैं, लेकिन दूर की वस्तुओं को नहीं देख सकते। तो नेक्स्ट देख लेते हैं। नेक्स्ट देखिए, नेत्र में किस आ, किसी वस्तु पर बना प्रतिबिंब जो होता है वो किस तरह का होता है, बता चुकी हूं मैं कैसा होता है, वास्तविक, उल्टा एवं छोटा। नेक्स्ट देखिए, नॉर्मल विजन वाले जो एक युवा है इसमें क्लियर क्लियर विजन की जो मिनिमम डिस्टेंस, कम से कम दूरी कितनी होनी चाहिए, बताई थी मैंने, कम से कम दूरी 25 सेंटीमीटर होनी चाहिए। तो आंसर होगा ऑप्शन सी 25 सेंटीमीटर। यहाँ पे आप देख सकते हो 25 सेंटीमीटर कम से कम दूरी होनी चाहिए। नेक्स्ट है कि एक अवतल लेंस की फोकस दूरी क्षमता पिचहत्तर सेंटीमीटर है, तो इसकी जो क्षमता है वो बतानी है। इसकी क्षमता होती है minus one point three three dioptre. Next है कि कच्छप द्रव जो है वो कहाँ उपस्थित होता है। फ्रेंड्स कच्छप द्रव का मैंने काफी अच्छे से बताया था कि जो मानव नेत्र और रेटिना के मध्य में जो द्रव भरा होता है उस द्रव को कहते हैं कच्छप द्रव। तो हमारा आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी। और ये भी चीज मैंने बताई थी, देखो यहाँ पे देखिए, ये तो है मानव मतलब कि जो ये लेंस है और नेत्र लेंस है, और ये जो यहाँ पे आपको दिखाई दे रहा है ये है रेटिना, और इनके बीच में यहाँ पे जो ये द्रव भरा हुआ है ये क्या है, कच्छप द्रव है। अब देखो ये जो कच्छप द्रव और ये जो नेत्रोद्रव, ये भी एक द्रव है, इनका काम होता है कि ये लेंस है इसको फिक्स रखे। अगर ये द्रव ही हमारे आंख में नहीं होगा तो जो आंख है ना वो एकदम सिकुड़, एकदम पिचक जाएगी, क्योंकि जो लेंस है एकदम अंदर चला जाएगा। नेक्स्ट है कि एक स्वस्थ मानव नेत्र के लिए जो निकट और दूर बिंदु जो होता है वो कितना होता है। तो फ्रेंड्स निकट का मैंने बताया था मिनिमम कितना होना चाहिए, 25 सेंटीमीटर होना चाहिए, और दूर कितना होना चाहिए, अनंत।
नेक्स्ट देखिए, नेक्स्ट है कि जो नेत्र दूर स्थित वस्तुओं को स्पष्ट नहीं देख सकता, ध्यान दीजिए दूर की वस्तुओं को स्पष्ट नहीं देखता, नहीं देख सकता, उस नेत्र में कौन सा रोग होता है? तो जो इंसान दूर की वस्तुओं को स्पष्ट नहीं देख सकते उनमें होता है निकट दृष्टि दोष, और निकट दृष्टि दोष के लिए जो अवतल लेंस है उसका यूज किया जाता है। नेक्स्ट है कि जो नेत्र निकट की वस्तुओं को, जो निकट की वस्तुओं को स्पष्ट नहीं देख सकते उसमें क्या होता है? तो जो निकट के यानी पास रखी वस्तु को साफ नहीं देख सकते उनको होता है दूरदृष्टि दोष। तो आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए दूरदृष्टि दोष। और दूरदृष्टि दोष के लिए जो लेंस यूज करते हैं वो करते हैं उत्तल लेंस यानी कॉन्वेक्स लेंस। तो गाइस देखिए सारे क्वेश्चंस हमने कर लिए हैं। वीडियो पसंद आया तो लाइक कीजिए, ज़्यादा से ज़्यादा वीडियो को शेयर कर कर दीजिए। चैनल पे नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और साथ ही बेल आइकॉन पे क्लिक कर ले ताकि जो भी वीडियो हम डालें उसके नोटिफिकेशन ईजिली आपको मिल सके। Thank you for watching this video.